हम लोग लास्ट क्लास के वीडियो में हम लोग पढ़े थे कि प्रोग्राम क्या है और ये कैसे डेवलप होता है, step to development the program पढ़े थे। तो ये अलग-अलग फेज में था। फर्स्ट जो फेज था प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग फेज। इस फेज में हम लोग क्या करते थे कि प्रॉब्लम को हम लोग माइंड से सोचते थे आखिर इसमें क्या लेना है, क्या प्रोसेस होगा और क्या ये आउटपुट देगा। सेकेंड जो फेज था algorithm, फिर थर्ड जो फेज था फ्लो चार्ट, फिर उसके आगे coding phase, dry run phase, उसके बाद कंपाइलिंग एंड एग्जीक्यूशन फेज। मतलब अलग-अलग इसमें फेज था। तो हम लोग जो फर्स्ट जो फेज है प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग फेज, उसको तो सिर्फ माइंड से सोचना है, लेकिन उसको जो लिखा जाता है सबसे पहले algorithm फेज में। तो आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं जो उसमें अलग-अलग जो फेज है, हम लोग सबसे पहले algorithm फेज को पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि फर्स्ट में सिर्फ समझा जाता है। तो आखिर ये algorithm है क्या? तो algorithm is a technique, या इसको क्या कर सकते हैं, मेथड to solve the problem. तो एक क्या है algorithm, एक टेक्निक है या फिर एक मेथड है, प्रक्रिया है, क्या करने के लिए, किसी भी प्रॉब्लम को, प्रोग्राम को सॉल्व करने के लिए। और ये जो सॉल्व करता है किसमें, स्टेप बाय स्टेप। और ये जो सॉल्व तो करता है, लेकिन इसको जो लिखते हैं अल्फा न्यूमेरिकली। कहने का मतलब क्या है समझिए, जैसे अगर हम लिखें sum equal to A plus B, और अगर हम एक एग्जांपल लिए volume equal to L into B into H, और एक और ले, एक और लेते हैं area equal to L into B. अगर आपको बोले कि कैलकुलेट कीजिए, कैलकुलेट कीजिए, तो आपको माइंड में विचार आएगा कि इसमें हम ए और बी का मान हम कुछ ले लेंगे। जैसे ए का मान हम क्या लिए टेन और बी का मान ट्वेंटी लिए, इसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, दोनों को क्या करेंगे, ऐड करेंगे, और फिर जो ऐड करेंगे वही इसका क्या आउटपुट है। इसमें, इसमें क्या करेंगे, एल का वैल्यू लेंगे, बी का वैल्यू लेंगे और किसका वैल्यू लेंगे, एच का। उसके बाद ये तीनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। आखिर ये कैलकुलेट कैसे होगा, जब तीनों का वैल्यू लेंगे। उसके बाद ये क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे और ये रिजल्ट आएगा और ये आउटपुट होगा। तो ये जो हम यहाँ पे पहले ये जो वैल्यू ले रहे हैं यही क्या है, इनपुट। इनपुट मतलब जिसमें वैल्यू हम पुट कर रहे हैं, इनपुट वैल्यू हम पुट कर रहे हैं। ये क्या है, प्रोसेस, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, रिजल्ट तैयार कर रहे हैं, और ये क्या है, आउटपुट। तो उसी तरह इसमें वैल्यू पुट किए, ये कैलकुलेट हुआ, प्रोसेस हुआ, और ये क्या है, रिजल्ट। यहाँ पे अगर हम फोर और फाइव लेते हैं तो फोर इंटू फाइव कितना, ट्वेंटी, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी। तो आखिर ये हम यहाँ पे अभी लिख रहे हैं, लेकिन ये रियल में किसके लिए हम काम कर रहे हैं, कंप्यूटर के लिए। कि सबसे पहले कंप्यूटर में इस कैलकु-, इस कैलकुलेशन के लिए पहले दो वैल्यू देंगे, तो कीबोर्ड से जो देते हैं उसको क्या बोलते हैं, इनपुट। और ये क्या करेगा, रिजल्ट तैयार करेगा। जब टेन, टेन और ट्वेंटी जाएगा तो इसके ऊपर क्या करेगा, रिजल्ट तैयार करेगा, प्रोसेस हो गया और इसको बाहर निकालेगा। उसी तरह इसमें भी, तो इसमें क्या करेंगे, कितना कितना वैल्यू देंगे, फोर फाइव सिक्स। जब ये फोर फाइव सिक्स जाएगा यहाँ पे तो ये क्या करेगा, प्रोसेस करेगा, क्योंकि ये सीपीयू क्या करता है, प्रोसेस करता है, और मॉनिटर क्या करता है, बाहर निकालता है रिजल्ट। उसी तरह इसमें, इसमें इनपुट के रूप में क्या दिए, फोर और फाइव, क्लियर है यहाँ तक। अब ये इनपुट हो गया, अब ये क्या करेगा, प्रोसेस करेगा, तो फोर इंटू फाइव कितना, ट्वेंटी, और ये, ये स्टेप क्या करेगा, आउटपुट करेगा। तो ये, ये जो फेज है क्या है, इनपुट का, और ये क्या है, प्रोसेस, और ये क्या है, आउटपुट। जो हम किए इसी को जब हम लिखते हैं स्टेप टू स्टेप में, पहले इनपुट का स्टेप को हम लिखेंगे, फिर प्रोसेस का स्टेप को लिखेंगे, फिर आउटपुट का स्टेप लिख-, को लिखेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप को लिखना ही क्या कहलाता है, algorithm. Algorithm is a technique, एक टेक्निक है या मेथड है टू सॉल्व द प्रॉब्लम। इस प्रॉब्लम को हम क्या किए, सॉल्व किए, किसमें, स्टेप बाय स्टेप, कि पहले इनपुट हुआ, फिर प्रोसेस हुआ, फिर आउटपुट। इस तो इसमें सॉल्व करेंगे किसमें, स्टेप बाय स्टेप, और क्या करके, लिख करके, अल्फा न्यूमेरिकली, मतलब इसमें ए बी सी डी भी आ सकता है और साथ में नंबर भी आ सकता है। Algorithm is language independent, that is language independent means क्या, यूजर लैंग्वेज, मतलब कोई फिक्स भाषा नहीं है कि हमको इंग्लिश में ही लिखना है, हमको C++ में लिखना है, हमको जावा में लिखना है, जैसे आता है आपको वैसे लिख देना है, इसका कोई फिक्स भाषा नहीं है। That gives, that gives a clear idea to solve the problem, या that is program. तो प्रोग्राम को ये सॉल्व करने के लिए, प्रोग्राम को सॉल्व करने के लिए ये क्या करता है, क्लियर आइडियाज देता है। स्ट्रक्चर ऑफ algorithm, तो इसका क्या क्या स्ट्रक्चर है, इस, इसका जो स्ट्रक्चर है, अभी क्या बताया, algorithm किस पे काम करता है, स्टेप्स पे। तो इसका अलग-अलग स्टेप्स है। पहला स्टेप ये क्या होता है, स्टार्ट। तो सिंपल समझना, ये कंप्यूटर है, ये सीपीयू है और क्या है, कीबोर्ड।
तो ये भी कंप्यूटर पे नहीं, हम रफली लिख रहे हैं, उसके बारे में लिख, किसके बारे में लिख रहे हैं, प्रोग्राम के ही बारे में। और ये आखिर कहाँ पे काम करने वाला है, कंप्यूटर के ऊपर काम कर रहा है, उसी के बारे में लिख रहे हैं। तो सबसे पहले ये कंप्यूटर स्टार्ट होगा, क्लियर है। उसके बाद डिक्लेयर वेरिएबल, या फिर इसी को बोलते हैं इनिशियलाइज वेरिएबल। इसमें क्या करेंगे कि क्या क्या वेरिएबल लेना है और क्या इनिशियलाइज करना है उसके बारे में इसमें लिखेंगे। Step three, input the data. तो ये जो वेरिएबल यहाँ पे है, आप गौर कीजिए, एग्जाम्पल देखिए, sum equal to A plus B. गौर कीजिए, हम वैल्यू दिए कितना, फोर और कितना दिए, फाइव। जब हम फोर और फाइव दिए तो ये जब गया यहाँ पे, तो जब यहाँ जाएगा तो ये हवा में रहेगा कि मेमोरी पर रहेगा, मतलब स्पेस में रहेगा। तो एक स्पेस ए है और एक स्पेस बी है। यहाँ पे क्या है, डिक्लेयर वेरिएबल, मतलब वेरिएबल, वेरिएबल का मतलब होता है वेरी करना। तो यहाँ पे A B C four five six, अब गौर कीजिए यहाँ पे ए बी सी क्या है, वेरिएबल, जिसका वैल्यू बदलते रहता है। ए का वैल्यू क्या फिक्स कुछ भी है क्या, ए का मान हम फाइव भी रख सकते हैं, टेन भी रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन ये फिक्स है। तो वेरिएबल का मीन्स जिसका वैल्यू बदलते रहता है। तो गौर गौर कीजिए किसका वैल्यू बदलते रहेगा। इस क्वेश्चन में देखिए वेरिएबल में किसका वैल्यू बदलते रहेगा, ए का, बी का और सम का। अगर हम यहाँ टेन और ट्वेंटी लेते हैं तो इसका वैल्यू टेन है, ट्वेंटी है, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, थर्टी। क्लियर यहाँ तक? कब, जब टेन और ट्वेंटी लिए। लेकिन अगर हम दो और चार लेते हैं तो कितना हो गया, छः। तो सम का वैल्यू सेम रख बदल गया, बदल गया किसके अनुसार, ए बी के अनुसार। तो जिसका वैल्यू चेंज होते रहता है उसको क्या बोलते हैं, वेरिएबल। तो यहाँ सबसे पहला स्टेप, सेकंड स्टेप क्या बोल रहा है, डिक्लेयर वेरिएबल। वेरिएबल को डिक्लेयर करना है। तो वेरिएबल बताइए इसमें कौन कौन है, ए है, बी और क्या है, सम। तो यहाँ कितना स्पेस बन गया, तीन। अब इनपुट द डेटा, इस कैलकुलेशन के लिए क्या तीनों का वैल्यू देना था कि दो में देना था, ए बी में देना था। तो जिसका वैल्यू हम लोग लेते हैं उसको क्या बोलते हैं, इनपुट करना। तो यहाँ वैल्यू किसका दे रहे हैं, ए का, और फिर किसका दे रहे हैं, बी का। तो यहाँ टेन और ट्वेंटी। तो यहाँ इनपुट द डेटा, तो किसका डेटा देंगे, ए बी का। अब step four, process the data. अब अगला स्टेप क्या है, वैल्यू तो चला गया, अभी क्या करेगा, हमको क्या करना है, दो नंबर को जोड़ना है, तो ये दोनों को ऐड करेगा।
और कहाँ रखेगा, सम में। तो डेटा को क्या कर दिया, प्रोसेस कर दिया। अब स्टेप फाइव, आउटपुट द रिजल्ट्स। तो जो भी रिजल्ट आया इसको क्या करेगा, कहाँ पे दिखाएगा, मॉनिटर पे। उसके बाद स्टेप सिक्स, स्टॉप। तो गौर कीजिए स्ट्रक्चर ऑफ algorithm, algorithm का जो स्ट्रक्चर है कितना भाग में बटा हुआ है, सिक्स स्टेप में। कि पहला स्ट्रक्चर में स्टार्ट करना है, दूसरा स्टेप में क्या है, स्पेस बनाना है, वेरिएबल को डिक्लेयर करना है, थर्ड स्टेप में वैल्यू पुट करना है, और फोर्थ स्टेप में क्या करना है, रिजल्ट तैयार करना है, और फाइव स्टेप में क्या करना है, रिजल्ट को बाहर निकालना है, और सिक्स स्टेप में क्या करना है, स्टॉप कर देना है। तो पहला स्टेप में क्या करना है, टू बिगिन टास्क। जो टास्क है, जो प्रोग्राम है, उसको सबसे पहले स्टार्ट करेंगे। इसमें क्या करेंगे, टू डिक्लेयर वेरिएबल, तो यहाँ क्या करेंगे, डिक्लेयर करेंगे। तीसरा स्टेप में क्लियर यहाँ तक, इनपुट द डेटा, डेटा को देंगे, टू टेक डेटा या फिर टेक द वैल्यू। क्या करेंगे, वैल्यू को हम लोग यहाँ लेते हैं, इसमें क्या करते हैं, वैल्यू को लेते हैं। अब इसमें क्या करते हैं, टू प्रिपेयर रिजल्ट्स, इसमें रिजल्ट्स को क्या करेंगे, तैयार करेंगे। अब जो भी रिजल्ट आएगा उसको क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे, टू शो द रिजल्ट्स, जो भी रिजल्ट आएगा उसको क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। तो हम बताए थे ये जो आउटपुट जो वर्ड है, इनपुट वर्ड है, इसके जगह पे हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, एक्सेप्ट भी। तो इनपुट द डेटा या फिर इसको क्या बोलते हैं, एक्सेप्ट द डेटा। ये फॉर्मेट है इसलिए आपको समझने के लिए कि इनपुट द डेटा कर सकते हैं या फिर इसको accept the data. Output the results या फिर इसको क्या कर सकते हैं, डिस्प्ले द रिजल्ट्स। तो ये आपका क्या तैयार हो गया, फॉर्मेट, स्ट्रक्चर। कितना स्ट्रक्चर है, सिक्स। कि पहले प्रोग्राम स्टार्ट करना है, मतलब algorithm स्टार्ट करना है, फिर वेरिएबल को डिक्लेयर करना है, फिर वैल्यू उसके अनुसार लेना है, फिर क्या करना है, रिजल्ट प्रोसेस करना है, रिजल्ट तैयार करना है, फिर रिजल्ट को बाहर निकालना है, फिर क्या करना है, स्टॉप करना है।